नमस्कार दोस्तों आप साभी का स्वागते एक बार फिर से एक्जाम तक हिंदी.com पे सबसे सटिक जानकारी और सबसे पहले अपडेट ठीक है ना इसी के साथ हम लोग आपको हर एक नई जानकारी की सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करते हैं आज हम लोग एक और नई वेकंसी के साथ आ गए हैं और ये वेकंसी निकली हैं इंडियन आर्मी में तो इंडियन आर्मी में भरती होने का सपना लाखों युवा देखते हैं लेकिन सफल वही होते हैं जिनके मन में जज़बा होता हैं जुनून होता हैं कुछ करने का हिंमत हो होता हैं तो ठीक है ना उसकी वेकंसी की डीटेल हम लोग आपको सबसे पहले एक्जाम तक हिंदी.com पर देते हैं वाटसप ग्रूप हमारा जॉइन नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ठीक है ओके फिर अगर आप लेप्टॉप में देख रहे हैं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहाँ पर जाते ही आपको यह दिख जाएगा और अगर मोबाइल में दिख रहे तो कुछ अलग तरह से दीखेगा लेकिन वेबसाइट यह एक्जाम तक हिंद आप लोग इस पेज पर पहुंच जाएंगे यहाँ पर आप पूरी डीटेल पढ़ो और फिर अपना फॉर्म फिल करने का ऑप्शन भी आप पर मिलेगा ऑफिशल नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिलेगा और ऑफिशल वेबसाइट का भी यहाँ पर आपको आप्शन मिल ठीक है ना तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी 21 नवंबर 2018 से इसके फॉर्म स्टार्ट हो गए 31 दिसमबर 2018 तक लगबग एक महिने तक इसके फॉर्म फेलिंग होंगे तो अपने ज्यादा से ज्यादा वाट्सअप फेस्बुक ग्रूप से इस वीडियो को हो ताकि और लोग भी फाइदा उठा सके ठीक है ना प्रवेश पत्र जो हैं वह 8 जनवरी से 10 जनवरी के बीच आपकी रेजिस्टर्ड इमेल आईडी पर भेज दिये जाएंगे अकर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप हमें जरूर बताना हम आपकी प्रॉब्लम यानि कि काफी अलग अलग पदों पर यह वेकंसी निकली हैं काफी गोल्डन अपोचनियोटी हैं आप लोगों के लिए तो आप लोग खुद तो करना ही करना साथ में और लोगों को भी बता देना ताकि और लोग भी इसका फाइदा उठा सके उम्र सुनिमा जो हैं वो नि ख्याल से निर्दारित नहीं है ठीके ना इंडिया नामी में काफी सारे पद है सफिसियंट पद हैं ठीके ना कुछ कम पद नहीं होंगे यह मैं आपको बता देता हूं इस्थान जो हैं वो बोंगाई गाउं असम में हैं ओके कुछ लोग होते ना वो बताते नहीं है किसी लेकिन हम लोग आपको पूरी जानकारी देते हैं सबसे पहले अगर आप जाना चाहते हैं तो आपको तस्वी बारवी में 45% आंक होने चाहिए और परतियक विश्य में 33% होना चाहिए ठीक है ना तो यह सब काफी सारी योगेता हैं तो आप लोग पढ़ सकते हैं सैनिक तकनि की में आपको पीसी आम निकी फिजिक्स केमिस्ट्री मेत में उतीन किया होना चाहिए सेनिक तकनिकी में लेकिन अगर आपने आठ से भी उतीन क्या है तो आप जरल ड्यूटी में फोर्म एपलाई कर सकते हैं और सैनिक ट्रेड में वगरे में पीश्व्य глаз kiss का प्लस टू इंटर्मेडियेट परिक्षा 50 प्रतिशत अंक और परतियक विशे में 40 प्रतिशत अंक के साथ उतिन होना चाहिए ओके नो डाउट अगर डाउट है तो कमेंट कीजिए हम आपको फोरण रिपलाई देंगे सैनिक ट्रेड मेन में आवेदक जिनोंने 10 परिक्षा उतेंड की हैं से मेस कीपर हाउस कीपर को छोड़ कर जो भी आठ भी पास हैं यानिकी इनमें आठ भी पास भी चल जाएगा ओके या एक मानित्ता प्रप्त संस्ता के समकक्षों के अब सैनिक क्लर्क में क्या हैं स्टोर कीपर तक नहीं की जिनोंने किसी भी यानिकी आर्ट्स साइन्स कॉमस में 12 परतिक विशे में युनुतम 50 प्रतिशत में उतिर्ण की हो तता 10 यां 12 में 50 के साथ अंग्रेजी या गणित किसी मानिता प्रप्त संस्तान से अध्यन किया हो होना चाहिए ओके यानि अगर आप आटवी पास भी हैं तो भी इसमें फॉर्म एप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें अलग-अलग पदें उनमें अलग-अलग रिक्वार्मेंट्स हैं शारिरिक शमता क्या है जनरल ड्यूटी इन सभी में मैं आपको बता देता हूं जनरल स सिमाटि में उम्र सिमा वो 6. Sarah से एकके से हैं बाकि सभी में 3.小時 से देहींस हैं ठीक है न तो यह आप क्लियर कर लो सभी में 300 से तैईस सिवाई ज्यवाई जनरल ड्यूटी की ओके अंच्ञाणिक जनरल muit्यूटी ट्रेड मन एंट्ट्र क्लर्ग स्टोर्ट कीपर इंवेंटर management में 160 cm चाहिए और सेनिक टेक्निकल और नर्सिंग असिस्टेंस में आपको 157 cm होना चाहिए और छाती जो होती हैं वो सभी में 37 cm होना चाहिए 77 और 5 cm एक्स्पेंड होनी चाहिए फूलनी चाहिए ओके आवेदन कैसे करना है आपको वीडियो का description में जाना है यहां पर इसी पोस्ट में आना है और हमारे महतोपन लिंक वाले सेक्शन जैसा कि आप लोग जान गए होगे कि हम लोग हर एक में महतोपन लिंक वाला सेक्शन डालते हैं यहां पर सबसे उपर apply now पर आपको क्लिक करना है आपके सामने एक नया फॉर्म खुल जा पढ़ ले एंड सेकंड तेंग आप से हाथ जोड़ते हैं इस पोस्ट को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कर सको ताकि हमारे इंडियन आमी में कुछ लोग जोई हो सके हमारे फॉलाद सेनिक जोई हो सके ओके तो हम आपको बता देते हैं कि हम जो यह हैं हमारे यहां पर इसी कारण से यह सब प्रॉब्लम होती है हमने यह पेज पहले खोल रखाता तो यहां पर हमारा वाट्सअप ग्रूप भी जॉइन कर लीजी ओके तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद चलिए यह खुल गया हमारा इंडियन आमी वाला क्योंकि कुछ लोग डाउट ते लिंक गलत डाल दिया है यह सब इंस्ट्रक्शन है कैसे फोर्म बढ़ना है उसके बाद आपको यहां पर क्लिक कर देना हैं ओके कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं आप लोग आके पढ़ चाहेंगे लेकिन आभी में पर फोर्म बढ़ना नहीं है तो चलिए जैहिंद